हेलो फ्रेंट्स टमी बाइच फिद रेनों में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत इजी और डिलिशिस रिस्पी पोहा उसको बनाने के लिए मैंने एक बड़ा बॉल पोहा लिया है और उसको दो ग्लास पानी में डिप करके आधे घुंटे के लिए एक कड़ाई में डाला दो टेबल स्पून देशी ही और उसमें सबसे पहले हम अपनी मूम फिली को फ्राई कर देते हैं और जैसी मूम फिली फ्राई होती है हम उसको एक बावल में निकाल लेंगे फिर इसके बाद इसी गी में हमने दाम और केश्मिश को रोस्ट कर लेना ह जादा ओवर रोस्ट नहीं करना है थोड़ा ही रोस्ट करना फिर उसको निकालके उसी गी में हमने अलू अपने फ्राई कर लेने आलू को हमने गोल्डन फ्राई करना है और इसको बहुत जादा नहीं हिलाएंगे और हिलाएंगे तो यह गल जाते हैं जादा तूट जाते तो इसको फ्राइ करने के बाद में इसी घी में हम अपने शिमला मिर्ज को सौते कर लेंगे और इसको ओबर कुक नहीं करना हो शिम्रामिर्ज करने के बाद में इसको भी हम प्याली में निकाल लेंगे इन सब वेजेटेबल को 43 क्या है त Lynn oughta पर ही कोक होती है अब हम यह उसको निकाल के इस ही कडाई में हमदा ऴीत एक taipछ पून और इसमें डालेंगे हारी मिर्च और गी टेबल पून जीरा से क्राइक को राएक लूगा तो हम उसमें एड़कर एक्ड्याज नहीं कर निकल जाए UpYgnate टमाटर को अच्छे से फ्राइ कर देना है और टमाटर फ्राइ होने के बाद में हम उसमें एड़ करेंगे अपनी सौते की हुई शिमला मिर्च, धन्या पॉडर, हल्दी, मिर्ची, गरम मसाला और उसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स और घी छोड़ दिया सबजी ने अब हम इ अब अब डालेंगे अपने पोह बिल्कुल रेडि हो गया और लास्ट में इसमें आज करी अपनी मुवफली और खूब सारा धन्या डाल के इसको कर दिया हमने गार्णिश और इसमें एड़ करेंगे हाफ टेस्पुन चीनी अच्छे से अच्छे से अच्छे से अच्छे से चीनी इसके फ्लेवर को एन्हांस करेगी और एक नीमू कर देगी हम स्क्वीज तो इसमें खटा बन भी आ जाएगा और थोड़ा सा चाट मसाला अब इसकी करते हैं हम प्लेटिंग मेरी इस एजी और कोईक रेसिपी को फॉलो करें और मुझे बताएं कि आपको ये डिश कै इसी लगी थाएं कि फॉर वाचिंग मैं चैनल प्लीस लाइक शेर और सुब्सक्राइब मैं चैनल थांक यू